सब्सक्राइब कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है और साथ ही बेल के बटन को भी दबाएं ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। 8 अप्रैल बुधवार का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। 8 अप्रैल बुधवार को वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहेगी। चित्रा नक्षत्र होगा। दोपहर चार बजकर चौंतीस मिनट तक चंद्रमा कन्या राशि में, उसके बाद तुला राशि में प्रवेश करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, 8 अप्रैल बुधवार का दिन आपके लिए अत्यंत भाग्यशाली है। इस दिन कई मामलों में सफलता मिलने का योग है। आपके बहुत से जरूरी काम इस दिन बनने वाले हैं। सुबह से शुरुआत करें तो आप पिछले दो दिनों से चल रहे पारिवारिक कामों को और अपने कार्यस्थल के जरूरी कामों को पूरा करने का मन बना लेंगे। तरक्की पाने की इच्छा मन में बनेगी और आप आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। बीते समय की परेशानियों और समस्याओं की तरफ ध्यान ना देते हुए आप अपनी हिम्मत और मेहनत पर विश्वास रखेंगे। आप इस समय सकारात्मक ऊर्जा की खोज में भी रहेंगे। दोस्तों, खराब समय से उभरने का प्रयास शुरू होगा और मन में चल रहे नकारात्मक विचार दूर करने की आपकी कोशिश कामयाब होते हुए दिखाई देगी। उलझनों से निकलने का रास्ता भी साफ होगा और कुछ अनावश्यक खर्चों से हुए परेशान मन को समझाने की कोशिश भी सफल होगी। समय की कीमत का एहसास प्रबल होगा। पिछली गलतियों से सीखकर आगे बढ़ने की तमाम कोशिशें आपको बड़ी सफलता की राह तक ले आएंगी। शीघ्र ही आप में प्रबल इच्छा शक्ति का विकास होगा। आप आत्मविश्वास से खुद को भरपूर पाएंगे। इस दिन अच्छे परिणाम आपको मिलने वाले हैं। दोपहर बाद बहुत अच्छा सुधार सेहत में देखने को मिलेगा। अच्छी सेहत के साथ साथ मन में प्रसन्नता भी भरेगी। धन लाभ के साथ एक नए जोश का संचार होगा। मुनाफे का समय बना हुआ है। नए संबंधों का फायदा मिलेगा और नई जान पहचान भी बनेगी। दोपहर बाद नया निवेश खुलकर किया जा सकता है। पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। दिन आपके लिए शुभ रहेगा और वैवाहिक जीवन में खास खुशियां शाम को देखी जा सकती हैं। नए कामों की शुरुआत होगी। शाम को बहुत ही अच्छे ढंग से नई योजना पर विचार होगा और नई खोजबीन से आपकी प्रगति का रास्ता भी खुलेगा। दोपहर बाद नई प्लानिंग आपको कामयाब करेगी। आपसी रिश्तों में सद्भाव बढ़ेगा और एक दूसरे के प्रति आदर की भावना भी पैदा होगी। पारिवारिक एकजुटता और सहमति से पुराने मसले भी हल होते हुए दिखाई देंगे। इस दिन करियर में बड़ा बदलाव मुमकिन है। यह दिन आपके मान सम्मान को बढ़ाएगा। कार्यस्थल पर कुछ बदलाव हो सकते हैं। अपने काम को चलाने का प्रयास भरपूर जोश के साथ किया जाएगा। इस समय में नए लोगों की सलाह लेना भी उपयुक्त है और यह समय आपको अच्छे मित्रों का साथ भी मिलने वाला है। अपने भाई बहन का साथ आप अपने कामों में पा सकते हैं। दोस्तों, काम करने की नीति में बदलाव आपको भविष्य में बड़ा फायदा दिलाने वाला है। इस दिन आपको शाम के बाद बड़ा फायदा मिलेगा। सितारा बुलंद रहेगा। यह समय आपके लिए धन लाभ का है। दोस्तों, इस दिन आपका भाग्य प्रतिशत छियासठ प्रतिशत रहेगा और आपके लिए शुभ रंग नारंगी है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।